नमस्कार आ वीडियो छे साइन्स क्लास 10 चेप्टर 10 पार्ट 10 पार्ट 9 नी अंदर आपड़े काच ना लमगन माथी प्रकास नू वक्री भवन केवी रितना थाई एना विशे सिखी गया प्रकास नू लेटरल सिफ्ट केवी रितना मड़ी सके ए पन आपड़े चर्चा करी गया हवे आपड़े जुवानू छे प्रकास नू वक्री भवनांक आपड़ो टोपिक छे प्रकाशनू वक्री भवनांक एमाथी तमने अलग अलग रिते प्रस्न पुछी सकाई जे माथी पेलो प्रस्न एवो पुछी सकाई वक्री भवनांक समझाओ अथवा तो सापेक्स वक्री भवनांक समझाओ त्रोन प्रस्ण तमने सामानी रिते आट टोपीक मत ही आपना पुछी सकाई तमें दरेक दरेक प्रस्ण विशे जम जम आपने आगर समत्ता जासू M तमने एना जवाब मड़ी जसे बीजो प्रस्ण तमने एवो पुछी सकाई निर्पेक्स वक्री भवनांक समझाओ अने त्रीजो नानो प्रस्ण पुछी सकाई एक मार्क नो के पाणी ना वक्री भवनांक नो अर्थ 100 थाई अथ्वा तो पाणी नो वक्री भवनांक 1.33 छे तो एनो अर्थ 100 थाई हीरा नो वक्री भवनांक होई दारोके हीरा नो वक्री भवनांग छे 2.42 तो एनो अर्थ 100 थाई एवा अलग-अलग प्रस्न तमने पूछी सकाई अपड़ी NCRT नी स्टेटर जी प्रमाणे आपड़े समझी ए टेक्सबुक मा तमें अगाव अभ्यास करी चुकिया छो ज्यारे प्रकासना त्रासुक कीरन एक पारदर्सक माढदयम मा थी 2.42 पारदर्सक माढदयम मा प्रवेस करे चinar त्यारे विजा माढदयम मा थे पोता नी पीसा बदले च अपड़े आक्रूती जोईगिया ता શરિથીઓं આકીતી દૂરુ છોઇયા , SCH ની માધ્યમ જોટી પારંતિ શ્પા જોત પરંધ્યમ ક છે पोता नी दिशा बदल्वा नी मात्रा, केटला प्रमाण मा दिशा बदल से? ए मात्रा वक्री भवनांक नामनी रासी वड़े दर्शावाम आवे आपेल कोई बे माति हमोनी जोड माते थता दिसाना परिवर्तननी मात्रा एटले के प्रमाण वक्री भवनांक ना पधमा रजु करवाम आवे छे एटले के प्रकास नू कीरण केटली दिशा बदल से केटलू वाकू वड़ से एनू प्रमाण वक्री भवनांक ना पधमा रजु करवा मावे आपड़े स्निल्ला नियमनू समीकरण जोई गिया था स्निल्ला नियमना समीकरण नियंदर आपड़ी पासे आउ समीकरण अतु साइन आई छेदमा साइन आर इना बराबर आपड़ी पासे अतु अचड आ समीकरण मा जमनी बाजु आउतो अचड छे एटले के वक्री भवना ये जमनी साइडनु स्टेप छे आपड़ु अचड आगर जुए जुदा जुदा माधियम्मा प्रकासना प्रस्राणनी सापेक्स जड़ब तरीके उडखाती महत्व पूर्ण भवतिक रासी साथे वक्री भवनांक साकडी सकाई छे आ सापेक्स जड़ब सापेक्स वाडी बात होई एनो अर्थे हो के कोईनी साथे सर्खामनी थती होई त्यारे एने सापेक्स सब्द वापर ये छी है ज्यारे निर्पेक्स हो एटले ए पोतेज कोईनी साथे सर्खामणी करवानी न होई त्यारनी बात होई एने निर्पेक्स के वाम आवे छे तो प्रकास्ना प्रस्राणी सापेक्स जड़प तरीके ओलखाती महत्व पुर्ण भौव्थिक रासी साथे वक्री भवनांक ने साँकडि सकाई छे एतले के वक्री भवनांक ने जड़प साथे आपने कनेक करवानी छे तेवु जुहा मड़े छे के जुदा जुदा माधियम्मा प्रकास जुदी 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 जड़पे प्रसरण पामे छे हवाना माध्यम्मा प्रकास नी जड़प, पाणीना माध्यम्मा प्रकास नी जड़प, काचना माध्यम्मा प्रकास नी जड़प, दरेक अलग-अलग माध्यम्मा जड़प अलग-अलग होई छे सुन्य अउकास मा सौथी वधू अतमे याद राग्जो आकडो 3 गुणिया दस नि8 गात मिठर प्रतिसेकन नी जडपे गती करे छे एटले रम गहें सुन्य अउकास मा प्रकासनी जडप सौथी वधू उए छे अने ते लगबग हवा मा प्रकास नी जड़पनी नजीकज होई छे हवा मा प्रकास नी जड़प सुन्य उकास नी सापेक सहेज उची होई छे एटले हवा मा प्रकास नी जड़प अने सुन्य उकास मा प्रकास नी जड़प लगबग नजीकज लई सकाई हवामा थोडिक उची होई छे ज्यारे काच के पाणी मा ते नोंद पात्र प्रमाण मा घटे छे एटले के काच अन्य पाणी मा प्रकास नी जड़प गणी बदी उची होई छे अथ्वातो गणो फेरफार्त में जोहिस कोई उँ होई छे बे माधियमनी जोड माटे वक्री भवनांकनु मुल्य निचे दर्शाविया मुझब बन्ने माधियममा प्रकास नी जड़प पर आधारीच छे एटले के कोई बे माधियम होई तो वक्री भवनांकनु मुल्य बन्ने माधियममा प्रकास नी जड़प पर आधारीच छे पेल् तो आपणे एवु विचारी लोक माधियम एक मा प्रकास नो वेग अथवा तो जड़प V1 छे, माधियम बे मा जड़प V2 छे हवे आ जड़प अथवा तो वक्रिभवनांक विश्यनी वाद करी तो ये बन्ने माधियम मा प्रकारूप पराधारी छे आकरूती दस पॉइंट अगियार मा दर्सवया अनूसर प्रकास ना एक किरणनों विचार करो चे माधियम एक थी माधियम बे मा गती करी रहिव छे एटले के प्रकास नो किरण आम वायूना माधियम माथी काच ना माधियम मा दाखल थाई छे एटले के माधियम 1 माथी माधियम 2 मा जायी छे धारो के माधियम 1 मा प्रकास नी जड़प V1 अपना यह लखी नाखेली छे माधियम 1 मा जड़प V1 तथा माधियम 2 मा जड़प V2 छे माधियम 2 नो माधियम 1 नी साप एक्स वक्री भवनांग हवे बराबर जोजो, कोनों वक्री भवनांग छे, तो के माधियम 2 नो, को नी साप एक्स, तो के माधियम 1 नी साप एक्स फरी थी, माधियम 2 नो, माधियम 1 नी साप एक्स वक्री भवनांग, माधियम 1 माँ प्रकास नी जड़प एटलेके V1, माधियम 2 माँ प्रकास नी जड़प एटलेके V2, एना गुनोत्तर द्वारा रजु करवामा आवे छे जेने आपड़े N21 संगना वड़े रजु करवामा आवे छे, तेने समीकरण सो रूपे नीचे प्रमाणे रजु करी सकाए जो जो बराबर आपड़े एक सोटकट वाद करिये, आ संगना विशे तमने सपस्ट माहिती आपिदव, आ N21 लखेलू छे तो आने अर्थखेटन तमारे सू करवानू, तो के जेनू होई ए पेला लखेलू होई, पोता नू कारिये पोते पेला करता होई, तो जेनू होई ए पेला लखेलू होई, अने इना सापेक्स वाड़ी बात होई, ए पच्छी लखेली होई, तो आने वच्चाहिसू, तो के म माध्यम एक नी सापेक्स माध्यम बे नो वक्री भववनांग जो में आउ लखेलू होत एन, वण, टू तो आपड़ा हवे बाद करी गया छे के जनू होई इपेला होई इननी बाजुमा एक छे एक नो वक्री भवनांग छे औने बाजु वडू छे इसापेक्स तरीके होई तो आनों अर्थ सू थाए तो के माद्यम Bsound Y माद्यम 1 नों वक्री भवनांक तमने आऊ लखेलू होई NAB आने कोई पुछे काई आनों अर्थ सू तो हवे तम्य एजी लिकाई सक्छो माद्यम B útil साप X माद्यम A नों वक्री भवनांक अवे वक्री भवनांक ने वेग वड़े दर्सावी सकाई उन पाच्छो आना माटे नी पन स्वाटकट तमने आपाऊँछू N2 1 लखेलू होई तो आनो अर्थ एवत यो माध्यम एकनी सापेक्स माध्यम 2 नो वक्री भवनांक जो वक्री भवनांक ने वेग ना पद मा लखू होई तो आ छेली रासी एटले के सापेक्स वाडी छेई अंस मावे और पच्छीनी रासी छेई छेद मावे एटले आया आउ लखी सकाई छेली रासी पेला एटले के V1 और पेली रासी छेला एटले के V2 एटले के N21 ने वेगना स्वरूप मा लखु होई तो V1 अपन V2 लखी सकाए हुँ उल्टू लखु N12 लखु एटले के माध्यम बेनी सा पेक्स माध्यम एक नो वक्री भवनाग आने वेगना पद मा लखु होई तो छेलू पेला एटले के अन्समा आउसे V2 अने छेद मा आउसे V1 अटलू क्लियर हवे आपड़ा अगडवदिये N21 एटला आनू अर्थकटन माध्यम एक नी सा पेक्स बेनो वक्री भवनाग जेनों होई ए पेला आवे भेगना स्वरूप मा लखु होई तो छेलू पेला एटले के छेलू अन्समा एटले के माध्यम एक मा प्रकास नो वेग V1 छेद मा माध्यम बे मा प्रकास नो वेग V2 अथवा तो प्रकास नी जडप V1 या प्रकास नी जडप V2 अवे सेम इज आज दलिल मुझब माधिय मेक नो माधिय मेनी सापेक्स वक्रि भवनांग एटले के माधियम एक नो माधियम बे नी साप एक्स वक्री भवनां कोनो तो के एक नो एटले N12 एटले बे नी साप एक्स एक नो वक्री भवनां सिम्पल V2 अपन V1 एन सब्द स्वरूप मा आपड़े आम लखी सकाई माधियम बे मा प्रकास नी जड़प एटले V2 माधियम एक मा प्रकास नी जड़प एटले V1 जो माधियम एक सुन्य उकास के हवा होए हवे जो जो बराबर माधियम एक सुन्य उकास के हवा होए तो माधियम बे नो वक्री भवनां सुन्य उकास नी साप एक्स गणाई अतियारे धारोके अहिया माधियम एक आपड़े वायू लिदेलू छे अहिया हवा जोई हवा अथवा तो सुन्य उकास होई धारोके तो हवे तमें सु कही सको क्या माधियम 2 नो वक्री भवनांग पन कोनी साप एक्स हवा अथवा तो सुन्य अवकास तेने माधियम नो निर्पेक्स वक्री भवनांग कहे छे प्रस्ण पुछाई एक मार्क मा निर्पेक्स वक्री भवनांग कोने कहे छे तो तमें कही सको जो माधियम एक हवा अथवा तो सुन्य अउकास होई तो माध्यम 2 नो वक्री भवनांग सुन्य अउकास नी सापेक्स गणाई अने तेने केवा मावे माध्यम नो निर्पेक्स वक्री भवनांग इन्सोर्ट सुन्य अउकासनी सापेक्स चेते माधियमनो वक्री भवनांग होई एने निर्पेक्स वक्री भवनांग केवामा आवे अगर जुए तेने फक्त N2 वडे दर्शावाई छे अपड़ा इया अउ दर्शावताता N21 होई तो माधियम 1 मा प्रकासनो वेग V1 माधियम 2 मा प्रकासनो वेग V2 पन जो मात्र N2 लखेलू होई एनो मतलब M के निर्पेक्स वक्री भवनांग तो उपर तमें समझी सको छो कि सुन्य अउका सत्वा तो हवामा प्रकास नो वेग छेद मा माधियम मा प्रकास नो वेग तो आने केवाम आवे निर्पेक्स वक्री भवनांक जो हवा मा प्रकासनी जड़ब C होए अने माध्यम मा जड़ब V होए तो माध्यम नो निर्पेक स्वक्री भववनांक NM नीचे प्रमाणे अपाई एटले NM बराबर हवामा प्रकासनी जड़प C, छेद मा माधियम मा प्रकासनी जड़प V हवे आपणे निर्पेक्स वक्री भवनांक नू अर्थ गटन खरेखर समझ वानू छे आगर जो ये माध्यमना निर्पेक्स वक्री भवनांक ने फक्त वक्री भवनांक कहे छे एटले तमार हवे एव समझी लेवानू के तमने एव किदू ग्लास नो वक्री भवनांक 1.5 छे तो तमारे समझवानू के काच नो निर्पेक्स वक्री भवनांक 1.5 छे एनो मतलबें के सुन्य अउकास मा प्रकास नी जड़प छेद मा काच मा प्रकास नी जड़प नो गुनोत तर मड़े छे 1.5 एटले फरी पाचु बोलूचु निर्पेक्स वक्री भवनांक नू अर्थ गटन तमे आउकरी सको धारोक आईया हुँ तमने आउब बतावुचु बरफ नो वक्री भवनांक आपेलो छे 1.31 आनू अर्थ गटन सु तो के सुन्य आउकास मा प्रकास नो वेग छेद मा बरफ ना माध्यम मा प्रकास ना वेग नो गुनोत तर केटलो मड़े छे 1.31 आने केवाई बरफ नो निर्पेक्स वक्री भवनांक सेम यव नव बीजो सब्द बोलुचु केनेडा बाल्सम एनो वक्री भवनांक आईपो छे 1.32 तो केनेडा बाल्सम ना निर्पेक्स वक्री भवनांक नो अर्थ गटन करवू हो इतो तमे आउकाई सको सुन्य आउकास मा प्रकास नो वेग, छेद मा केनेडा बाल्सम ना माध्यम मा प्रकास ना वेग ना गुणोत्तर ने निर्पेक्स वक्री भवनांक केवामा आवे छे अगड जुए आपणी बुक प्रमाणे कोस्टक 10.3 मा केटलाक माध्यम ना वक्री भवनांक को दर्सावेला छे एटले अलग-अलग माध्यम ना वक्री भवनांक कोस्टक 10.3 मा दर्सावेल छे तमे आई याँ जोई सक्सो हीरा नो वक्री भवनांक सौथी वधारो छे 2.42 अने वायू नो वक्री भवनांक सौथी ओछो 1.3003 अगड पाणी नो वक्री भवनांक 1.33 चे एनो अर्थ ए थयो के हवामा प्रकासनी जडब तथा पाणीमा प्रकासनी जडब नो गुणोत्तर 1.33 चे आपड़े समझी गिया आगड ते जरीते क्राउन काचनो वक्री भवनांक 1.52 चे एनो अर्थ पाण ए जरीते सुन्याव कासमा प्रकासनो वेग छेदमा क्राउन काचमा प्रकासना वेग नो गुणोत्तर लियो तो जवाब मडे चे 1.52 आ प्रकारनी माहिती गणी जगियाई उप्योगी थाई छे जोके तमारे आ माहिती याद राखवानी जरूर नथी एटले आ बद्धाज आकडाओ गोखवानी तमारे जरूर नथी पाण तमने एव ख्याल हो जोई के कोनो वक्री भवनांक सवती वधारे छे कोनो वक्री भवनांक सवती ओछो छे है हवे एक बीजी वधारानी माहिती तमने हूँ आपी दव तमने आनो अर्थ करतावडी गयो छे वे एटले माधियम एक नी सापेक्स माधियम बे नो वक्री भवनांक आने मारे जो वेग ना स्वरूपमा लखु होए तोहुं आउँ लखु छू छेलू पेला लखु छू एटले के V1 छेदमा V2 जो N21 ने मारे थीताना स्वरूपमा लखु होए तोहुं आउँ लखी सकिस नेलना नियम ना व्यापक उप्योग छे साइन थीटा वन छेदमा साइन थीटा टू अने जो मारे आने एन ना स्वरूप मा लखू होए तो हुँ आम लखी सकीस एन टू छेदमा एन वन तमारे याद राख्वा माटिनी सटकत रिता छे एन टू वन छे पण वेग ना स्वरूप मा लखू छेए एटले छेल्लू पेला एटला देसी रिच्छे आपड़ी छेल्लू पेला एटले विजु काई नही पण छेल्ले जे अंक लखेलो छे एने अंसमा लखवानो अने पे जो पोतानू पोताना च्वरूप मा लखवानो होई तो आपड़े बात करी गिया ची पोतानू काम हमे समान सो पेला करता होई तो पेल्लू पेला ज राखवानू एटले के पेल्लू अंसमा राखवानू आने छेल्लू छेदमा एटले के एन टू वन ने एन ना स्वरूप म करीले जो आगण वधिये अवए कोष्टक पर थी नोंधो के प्रकास नी द्रस्ति है वधु घठ माधियम वधु दड़ गंता धरावतु होँ जरूरी नथी एटले के प्रकास ये घठ होई ए दड़ नी द्रस्ति है पन वधारे घठ होई एव जरूरी नथी आपणे प्रकासिय घटता वक्री भवनांक ना मुल्य उपर थी नकी थाए जनों वक्री भवनांक वधारे होई एनी प्रकासिय घटता वधु केवाई अने जेनों वक्री भवनांक उचो होई इनी प्रकासिय घटता उची केवाई तो तमें कई सक्सो के पाणी अने केरो सिन मा केरो सिन वधू प्रकासिय घट छे पन जो दड़ विशे निवाद करवी होई तो पाणीनु दड़ अथ्वा तो पाणीनी दड़ घंता केरोसिननी दड़ घंता करता वधारे होई एटले प्रकासिय घट माद्यम वधु दड़ घंता दरावतु होई एवु जरूरी नथी अगण उदाहरण तरीके एज वाच्चे केरोसिननों वक्री भवनांक पाणी करता वधारे होई थी ते प्रकासिय द्रस्टिय पाणी करता वधु घट छे छता तेनी दड़ घंता पाणी करता उची छे अवे तमने वधु जानवा जेव आपेलू छे आपणी आगण वाद करी गिया एप्रमाणे प्रकासिय घट माध्यम अने प्रकासिय पातरु माध्यम कोने केवाम आवे इना विशेनी वाद तमने बोक्स नी अंदर आपेली छे जोता जे आपणी फटा फट कोई माध्यम द्वारा प्रकास ने वक्री भूद करवानी एक समता ने तेनी प्रकासिय घटा वड़े रजू करी सकाए एटले प्रकासिय घटा द्वारा रजू थाए के प्रकासिय घटा केटली छे आने एने आनो रूप केटलू वक्री भवन थसे एक खबर बड़े प्रकासिय घंताने चोकस सुचितार्थ छे ते दड कंता जेहूज नथी आ प्रक्रण मा पातलू माध्यम तथा घट माध्यम सब्दनो उप्योग करिये छे पन वास्तव मा तेनों अर्थ प्रकास नी दरस्तिय पातलू अन प्रकासिय घट माध्यम छे अपड़े क्यारे एम कई सकिये के कोई माध्यम बीजा माध्यमनी सापेकसे प्रकासिय घट चे आ बे माध्यमोनी सर्खामनी करती वक्ते वधारे वक्री भवनांग दरावतु माध्यम बीजा माध्यमनी सापेकस प्रकासिय घट चे एतले जेनो वक्री भवनांक वधारे ये प्रकासिय गट अन्य जेनो वक्री भवनांक ओचो ए प्रकासिय उच्छु गट केवाम आवे एतले के प्रकासिय पात्ळू मधियम ज्यारे बीजो ओछो वक्री भवनांग दरवक माधियम प्रकासिय पातलू माधियम छे पातला माधियम मा प्रकासनी जड़प घट माधियम नी सापेक्स वदारे होई स्वाबाविक छे प्रकासनी द्रस्तिय जे पातलू माधियम होई तेमा प्रकास नी जड़प वधार होई ज्यार घट माधियम मा जड़प उची होई पातला माधियम मा थी घट माधियम मा जत्ती वक्ते प्रकास नू कीरण धिमू पड़े छे तथा लंब तरफ वाकू वड़े छे आपने अगड जोई गिया पातलामा थी घट तो लंब तरफ अने घट थी पातलामा तो लंब थी दूर जाई छे इन्सोल्ट आ पेरेग्राफ नी अंदर तमने एव केवा मागे छे के जेनो वक्री भवनांक वधारे छे ते प्रकासिय घट माधियम जेनो वक्री भवनांक वचो छे ते प्रकासिय पातलू माधियम केवा मावे आपने अईया घट अने पातलामाधियम नो उप्योग करिये तो ते प्रकासिय घट ताना संदर्व माज छे कीरण पातला मा थी घट मा जाए तो लंब तरफ वड़े अने घट थी पाता मा धियम मा आवे तो लंब थी दूर तरफ जाए आम आही ती तमें बराबर याद राग जो तमने आगड घणेवधी उप्योगी थसे चोही आपड़ा आगड यहां आपडने टेक्स्बुक ना प्रस्णु आपेला छे ए प्रस्णा तरफ आपड़ा आगड वदिये हवे पेल्लो प्रस्णा वोचे आपड़ो हवा मा गती करतू प्रकास नू किरण पाणी मा त्रासू प्रवेसे छे सू प्रकास नू किरण लंब तरफ वाकू वड़से के लंब थी दूर जसे क्येम हवे तमने जोजो बराबर हवा मा गती करतू प्रकास नू किरण पाणी मा त्रासू प्रवेसे छे यहले किरण सरू आत्मा हवा मा चे पच्छी प्रवेसे छे पाणी मा हवे तमने पुछेलू छे लंब तरफ वाकू वडशे के लंब थी दूर जसे तो तमें क्लियर छो हवा एटले प्रकासिय पातलू मध्यम पाणी एटले प्रकासिय घट मध्यम किरण छे इपातला मध्यम मा थी घट मध्यम मा दाखल थाई तो लंब तरफ वाकू वड़ से पर इथी तम्या आउँ लखान करी सको हवा माथी पाणी मा प्रवेश्थू प्रकास नू त्रासू किरण लंब तरफ वड़े छे कारण के पाणी प्रकासी घट माधियम छे अने हवा प्रकासी पातलू माधियम छे प्रकास यह 15 माधियम करता घट माधियम मा प्रकास नी जड़प उची होई एतला इया जड़प उपर वधारे असे नीचे उची होई इने कारणे प्रकास नू किरन हवा माथी पाणी मा गती करे छे त्यारे जड़प घटे अने लंब तरफ वाकू वड़े छे आवा सब्दों मा तमारे लखान करवू पड़े अगर जोए बिजा प्रस्ण मा प्रकास हवा माथी एक पोईट पच्चास वक्री भवनांग धरावती काचनी प्लेट मा प्रवेसे छे एतले तमने काचनों वक्री भवनांग कापेलो छे काचना माधी बवनांग नहीं प्रकास जीए लखु तो सुन्या वक्री प्रकास मांग य चेदमा माध्यम मांप्रकास नूवेग एतले के काचना माध्यम मांप्रकास नूवेग सु गोत्वानू छे तमारे तो के निर्प्यक्स वक्री भवनांग तमने आप्यालो छे 1.50, एकला आईयां हुँ लखुछु 1.50, आ सी ये तमने ख्याल छे 3 गुणियां 10 नी 8 गत, तो काच मा एटले के माध्यम मा प्रकास नी जडब तमारे V गोत्वानी छे, एकला आईयां लखी सकु 3 गुणियां 10 नी 8 गत, छे दमा लखुछु V, तो हवे easy V ने सुत्रनो करता बनावीशू अपड़े, तो सुथे जसे 3 गुणियां 10 नी 8 गत, छे दमा आपड़े लखी सक्षु 1.50, एटले के 1.50, एटले के 1.50, एटले जवाब मड़ी जसे 2 गुणियां 10 नी 8 गत, मीटर प्रती सेकंड, एटले काच मा प्रकासनी जड़ब 2 गुणियां 10 नी 8 गत, मीटर प्रती सेकंड, आतमने ख्याल आवी जसे, हवाब मा प्रकासनी जड़ब 3 गुणियां 10 नी 8 हतु, तो काच मा प्रकासनी जड़ब 2 गुणियां 10 नी 8 गत, मड़ी, तो एणो मतल प्रकास नी जड़प घटी गई एवु तमने दाखला द्वारा समझी सकाए अगर जुए कोस्टक 10.3 मां सौथी वदू प्रकास ये गंता दरवतु माधियम सोधो लगुतम प्रकास ये गंता दरवतु माधियम पन सोधो तमने आपेलू चे जुहिए आपड़ा कोस्टक माज सिद्धू अनो वक्रिभवनांक सौथी उच्छो एटले हवा आथ्वातो वाईव सौथी उच्छु प्रकास ये गंता दरवतु माधियम इरानो वक्रिभवनांक सौथी उधारे एटले हीरो चे इसौथी उधू प्रकास ये गंता दरवतु माधियम जे बन्ने प्रस्णोंनों जवाब आपड़ने मड़ी जाए चुहे आगड तमने केरोसीन तरपेंटाइन तथा पाणी आपेल छे आपईकी सेमा प्रकास सौथी वधू जड़ब्थी गती कर से कोस्टक 10.3 मां आपेली माही तीनों उप्योग करो तो तमें जोई सको के जे प्रकासी ये पातलू माधियम होए येमा प्रकास सौथी वधू जड़ब्थी गती करे तो हवे तमें कोस्टक मां जोसो तो केरोसीन नों वक्री भवनांक टरपेंटाइन आने पाणी आपड़ जुहानू छे केरोसीन नों वक्री भवनांक पछी टरपेंटाइन आने पाणी नों वक्री भवनांक तो यह चे केरोसीन 1.45 टरपेंटाइन छे 1.44 आने पाणी नों वक्री भवनांक छे 1.33 तो तमें आ त्रणी वक्री भवनांक निसर खामनी करो तो यहमा पाणी नों वक प्रकासनी जड़ब केवी अशे साउथी वधारे तमने उल्टो ब्रस्न पुछी नाखे आनी अंदर के आ त्रोण माध्यम मा प्रकासनी जड़ब साउथी ओची केमा आशे तो जेनों वकरी भवणांक वधारे एमा जड़ब साउथी ओची एटले के टरपेंटाइन तेल मा प्रकास नी जड़ब सौथी ओची असे आपनो नेक्स्ट क्वेस्टन जोईए हीरा नो वक्री भवनांक बे पॉइंट बेतालिस छे आ विधाननों सु अर्थ थाई यहां हीरा ने आपड़े आउड लखे एन डाइमंड माटे हूँ डी लखू चुखाली एन डी इस इक्वल्स टू तो मैं आउड लखे सको C अपन V एटले हीरा नो वक्री भवनांक बे पॉइंट बेतालिस एनों अर्थ आओ थाशे के हवामा अथवात सुन्या उकास मा प्रकास नो वेग छेदमा हीरा मा प्रकास ना वेग नो गुणोत तर मड़े छे अपने बे पॉइंट बेतालिस आएना निर्पेक स्वक्री भवनांक नो अर्थ थियो तो अपने एक्सरसाइज ना आप आचे-पांच प्रस्न जोई गया तमने बराबर स्पस्ट समझाई गया से तमारे जहरे तमे वीडियो सामबढता होई और जरूर पड़े हुँ बोलू छुए लखवानी तो तमे वीडियो पोस करी और धीमे दीमे एनी साथे-साथे इना अलग-अलग स्टेप लगता जही सको अथ्वा तो वीडियो सामबढती वक्ते पन तमे तमारी नोटबूक नी अंदर अलग-अलग स्टेप लखी और जवाब आराम्ति लखी सको आपड़ा नेक्स्ट वीडियो मां जोए गूलिय लेंस द्वारा थतु फक्रिभवन